हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल आज हम देखेंगे आपकी और आपके परसन की करण फिलिंग्स किया है एक दूसरे के लिए तो म्यूचिल एनरजी ही निकालेंगे यहां पर तो वीवर्स आप अपने परसन को विज्वालाइज करते हुए इस रेडिंग को देखें और प्रॉपर एनरजी एकचेंज के लिए वीडियो को लाइक कर दे हमारा फर्स्ट काड आया है कुईन ओफ पैंटिकल्स आज साइन मकर विर्षप कन्या कैप्रिकॉन टॉरस वर्गो हमारा नेक्स्ट काड आया है दमजीशन तो यहां सारे ही साइन आ जाते हैं हमारा नेक्स् सोर्स एयर साइन कुम्मित उन्तुला एक्वेरिस जैमिनाई लीब्रा हमारा नेक्स्ट काड आया है कुईन ओफ वेंट्स फायर साइन मेज सिंग धनू एरिस लियो सेजिटेरियस तो विवर्ष यह आपके या फिर आपके पार्टनर के साइन हो सकते हैं ओके विवर्ष तो चलिए कुईन ओफ पैंटिकल से स्टार्ट करते हैं तो विवर्ष आपने अपने उपर वर्क किया है काफी अच्छे से अपने आपको संभाला है तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है विवर्ष की आपने बहुत सबर से काम लिया है और अपने पार्टनर को काफी टाइम से मैनिफेस्ट करते आ रहे हैं उनको भी ये चीज एहसास होने लग गई है अब तक आपने जो भी मैनिफेस्टेशन किया है भले ही जाने में किया हो या फिर अनजाने में किया हो तो वो वर्क करता हुआ नजर आ रहा है और आपके पार्टनर की लाइफ में जो भी third party relationships थे मुझे ऐसा लगता है उनको वहाँ से बहुती बुरी तरह से धोका मिलने वाला है या फिर हो सकता है कि मिल चुका है क्योंकि देख रहे हैं न वीवर्स हमारे पास है three of source तो बताता है ये third party connection को कि आपके पार्टनर की लाइफ में third party involvement था और नीचे कार्ड है seven of source तो आप देख रहे हैं न एक परसन है जो cheating कर रहा है कहीं से source को लेकर भाग रहा है तो ये इस कार्ट को देखकर मैं कह सकती हूँ कि आपके पार्टनर की लाइफ में जो अब तक चल रहा था ना जो उन्होंने आपके साथ किया अब उनका कर्मा उनको ही face करना पड़ रहा है अब उनकी लाइफ में भी ये cheating धोका फरे भी नजर आ रही है अब उनके साथ कोई है जो ये सब कुछ कर रहा है अब वो काफी इस चीज़ों को face कर रहे है और मुझे ऐसे लगता है उनका heartbreak भी हुआ है वो बहुत दुखी है तड़प रहे हैं अब आपको याद कर रहे हैं हमारा next card है queen of fans तो देख रहे हैं अब उनका passion आपके लिए बढ़ता जा रहा है अब आपके लिए काफी passionate फील कर रहे हैं फिर से उनकी जो महबत है जो उनकी दिल के जज़वात है वो बढ़ते जा रहे हैं उनके ज़वात जाग रहे हैं ये कह सकते हैं viewers तो आप इसी तरह manifest करते रहे हैं अपने partner को अगर आप चाहते हैं कि आपका partner आपकी life में वापस आ जाए और third party relationships का end हो वीवर्स hope बना कर रहे हैं आज रही तो कल आपके partner आपके पास आएंगे ही अभी उनको आपके लिए passion feel हो रहा है बट अभी उनने कोई decision नहीं लिया है कि वो आपके पास आएंगे ही तो वीवर्स आप अपना work करते रहे हैं hopeful रहे हैं और God से pray करते रहे हैं अपने ओपर focus रखिए अप self love करिए वीवर्स तो definitely वो आपके लाइफ में वापस आएंगे वो दिन दूर नहीं है यहाँ पर कुछ dates नजर आ रही है एक नमबर तीन नमबर और साथ नमबर यह आपके लिए important हो सकते हैं ओके वीवर्स तो यह थी आपके reading आई होप आपको पसंद आई होगी कुछ तो resonate की होगी और कुछ तो guidance मिली होगी वीडियो को like जरूर करें और मुझे comment में बताएं कि किस किस से resonate की है मैं मिलती हूँ next वीडियो में बब बाई